I give you my heart.
Hello everyone, मैं हूँ रिया और स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel fashion mantra withriya में। सो, आज की इस क्लास में हम लोग सीखने वाले हैं types of Tucks, जो कि जो भी कोई भी स्टूडेंट होता है fashion designing की जब भी क्लास लेता है तो उसको जो है बेसिक्स कॉन्सेप्ट में types of Tucks ज़रूर सिखाए जाते हैं, क्योंकि एक बहुत ही soothing इफेक्ट जब हमें क्रिएट करना होता है अपने टॉप में, अपनी कुर्तीज़ में या फिर कोई और भी हम आउटफिट बना रहे हो उसमें, सो Tucks का वहाँ पर यूज़ करते हैं। सो चलिए बिना किसी देरी के हमारे आज की इस क्लास का करते हैं स्टार्ट। और अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल हिट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आपको लगे ये क्लास हेल्पफुल है तो औरों के साथ भी इसको ज़रूर शेयर करें। सो, जो हम सबसे पहला Tucks पढ़ेंगे वो होगा पिन Tucks. पिन Tucks बनाने के लिए आप अपने अकॉर्डिंगली वन इंच या हाफ इंच की दूरी पर इस तरह से लाइंस जो है वो ड्रॉ कर लेंगे। जो भी आपका पोर्शन है, जिस भी पार्ट में आप पिन Tucks देना चाहते हैं उसमें आप इस तरह से वन इंच या हाफ इंच या वन एंड हाफ, जिस तरह से भी आप जितनी भी दूरी पर Tucks देना चाहते हैं उतनी दूरी आप मेज़र करके इस तरह से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। और इस तरह से हैंड प्रेसिंग के थ्रू आप लाइन एक ड्रॉ कर लेंगे अपने कोई भी fabric होगा उस पर जिस पे भी आप ये पिन Tucks देना चाहते हैं। और जो कपड़ा है एकदम उसका किनारा लेंगे और उस पर बहुत ही धीरे धीरे से अच्छे से फिनिशिंग के साथ उस पर जो है पिन Tucks को हम क्रिएट करेंगे, एकदम स्ट्रेट स्टिचिंग करेंगे इसमें हम। सो, जब भी हम पिन Tucks जो हैं वो बनाते हैं तो उसमें हम कपड़े का बहुत कम अमाउंट लेते हैं, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। और ये बहुत ही पतली सी, जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने रनिंग स्टिच ली है और बहुत ही इजीली इसको हमने क्रिएट कर लिया है। और ये बहुत ही डेकोरेटिव लगते हैं, जो भी आप fabric हो उस पर इस तरह के Tucks देंगे। आपने kurti वगैरह में पिन Tucks बहुत देखे होंगे और बहुत ही सुंदर सा एक लुक क्रिएट करता है। और आप इसको और भी डेकोरेटिव बना सकते हैं, इसमें डिफरेंट डिफरेंट काइंड के बीड्स और पर्ल्स वगैरह ऐड करके इसको थोड़ा और डेकोरेटिव बना सकते हैं। और सीयर फैब्रिक्स पर इनका लुक जो है वो बहुत ही अमेजिंग आता है। सो, जो हम सबसे पहले पढ़ रहे हैं वो पिन Tucks ही है, क्योंकि इसको बनाना बहुत ही ईजी है। वैसे तो Tucks क्रिएट करना बहुत ही ईजी, आप कोई भी Tucks बनाते हैं बहुत ही ईजीली बन जाते हैं, कोई इतना बहुत बड़ी बात नहीं है और देखने में भी बहुत कमाल के लगते हैं। सो आप देख सकते हैं अभी मैंने दो ही Tucks अभी यहाँ पे क्रिएट किए हैं और जो fabric है उसका जो आप देख सकते हैं कितना अच्छा लुक उसमें आने लगा है। सो इसी तरह से आपको मेज़र कर लेना है और सारे Tucks जो जितने भी आप देना चाहते हैं fabric पर आप इस तरह से क्रिएट कर लेंगे। सो अब हम अपना नेक्स्ट Tucks क्रिएट कर रहे हैं जिसका नाम है ब्लाइंड Tucks. ब्लाइंड Tucks जब हम बनाते हैं तो हम एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करते हैं Tucks को अपने, और इनको जो है आप वन वन इंच या हाफ हाफ इंच, वैसे तो वन इंच ही रखें आप तो ज़्यादा अच्छे से ओवरलैप होंगे और आपका जो लुक है वो अच्छे से आएगा। सो आप इनको वन वन इंच की मेजरिंग करके आप इस तरह से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे और आपको वन फुट की लेंथ जो होती है, आप देख सकते हैं मैं एक फुट की जो है सिलाई इसमें दे रही हूँ। सो एक फुट की सिलाई आपको यहाँ पे देनी है और अगर आप चाहें तो आप आधा इंच की भी सिलाई दे सकते हैं। सो आपके ऊपर है आप कितने जो वाइड हैं वो रखना चाहते हैं अपने Tucks को। यहाँ पे मैं एक फुट की जो है सिलाई ले रही हूँ। सो आपने जितनी भी लाइंस ड्रॉ करी हैं उस पर वन बाय वन इसी तरह से आप एक फुट की जो है सिलाई लगा लेंगे उस पर। सो यहाँ पर इस तरह से आप Tucks जो हैं वो बना लेंगे और ये जो है वो एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होंगे। अगर आप इसमें थोड़ी सी और बड़ी जो है सिलाई रखें, जैसे मैंने एक फुट की रखी, आप आधा इंच की सिलाई रखेंगे तो ये और एक दूसरे से ब्लाइंड हो जाएंगे, मतलब एक के नीचे जो है आपका दूसरा Tucks रहेगा और ये हमेशा एक ही साइड पे होंगे, कुछ लेफ़्ट कुछ राइट में नहीं होंगे। सो अब हम नेक्स्ट Tucks क्रिएट करेंगे जिसका नाम है स्पेस Tucks. यहाँ पर हमने जो लाइन ड्रॉ की है वो वन एंड हाफ यानी कि डेढ़ डेढ़ इंच पर हमने जो है लाइंस जो है वो हमने ड्रॉ की हैं। सो इस तरह से डेढ़ इंच की लाइंस जो है वो ड्रॉ करने के बाद हम यहाँ पर भी एक फुट की जो है सिलाई जो है वो अपने fabric पर देंगे जहाँ पर भी हम ये डिज़ाइन क्रिएट करना चाहते हैं, क्योंकि इसके नाम से ही आपको समझ में आ रहा होगा स्पेस Tucks, यानी कि इनके बीच में जो है वो थोड़ी सी स्पेस रहती है। ये ब्लाइंड Tucks जो हैं उन्हीं से सिमिलर होते हैं, बट इनमें एक जो ख़ास बात है ये थोड़ा सा स्पेस में होते हैं, मतलब थोड़ी थोड़ी सी इसमें स्पेस आपको देखने को मिलती है, इसीलिए इनका नाम जो है वो स्पेस Tucks होता है। सो, अब हम क्या करेंगे, जो हमने Tucks हैं इसी तरह से लाइन ड्रॉ की है उस पर हमें इस तरह से सारे Tucks जो हैं वो हमें क्रिएट कर लेने हैं। सो, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे जो Tucks हैं उनके बीच में जो है एक स्पेस जो है वो मेंटेन है। आप अपने अकॉर्डिंगली स्पेस जो है वो कम या ज़्यादा रख सकते हैं और इसमें जो हमारे Tucks हैं वो एक ही डायरेक्शन में होंगे।
सो, यहाँ पर हम अब पढ़ेंगे नेक्स्ट Tucks जिसका नाम है क्रॉस Tucks. ये क्या होते हैं, बहुत ही प्रिटी लगते हैं, डेकोरेटिव होते हैं और ये एक बहुत ही अच्छा इफ़ेक्ट क्रिएट करते हैं। हॉरिजॉन्टली एंड वर्टिकली इनको हम स्टिच करते हैं, बट यहाँ पर थोड़ा सा मैंने जो वर्टिकल लाइन्स है उसको तो मैंने एज it is रखा है, बट जो हॉरिजॉन्टल लाइन है उसको मैंने थोड़ा सा डायगोनल में जो है दे दिया है। तो इससे क्या होगा, हम कोई भी वेरिएशन के क्रॉस Tucks जो है वो बना सकते हैं। आप स्क्वायर शेप के बना सकते हैं, आप इस तरह से डायगोनल शेप के बना सकते हैं, जिस तरह के आप बनाना चाहें उस तरह से बना सकते हैं। मैंने सोचा इसको थोड़ा सा डिफरेंट वे में समझाऊँ तो ये थोड़ा सा यूनिक जो है लुक क्रिएट करेगा। सो इसीलिए मैंने इसको इस तरह से लाइंस जो हैं वो ड्रॉ की हैं। अगर आप चाहें तो आप straight horizontal and vertical lines जो हैं वो ड्रॉ कर सकते हैं। सो इन पे जो हम स्टिचिंग करेंगे वो as it is pin tucks, जैसे हमने पिन Tucks पे क्या किया था, बहुत ही fabric का कम अमाउंट लिया था, वही हम यहाँ पे भी करना है। हमें fabric अमाउंट जो है वो बहुत ही कम लेना है। और जैसे हमने पिन Tucks में स्टिचिंग की है वैसे ही हमें यहाँ पर इन पे भी जो वन बाई वन लाइन मैंने ड्रॉ की है, ऐसे ही वन बाई वन आपको इस सारी लाइंस पर क्या करना है, इसी तरह से हमें स्टिचिंग दे देनी है। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल पिन Tucks की तरह इस पर हमने स्टिचिंग की है। अब हम इसको कंप्लीट कर लेते हैं। सो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने अभी जो हमारी डायगोनल लाइंस हमने बनाई थी उस पर हमने स्टिचिंग कर ली है। अब हमने जो वर्टिकल लाइंस ड्रॉ की थी हम उन पर भी स्टिचिंग करेंगे। सो, बहुत ही इजी वे है, आप हैंड प्रेसिंग करेंगे और इनको इस जो है वर्टिकली अच्छे से प्रेस करेंगे। और जैसे कि मैंने इस पर हैंड प्रेसिंग करके इसको वर्टिकली लाइंस को एक लुक दे दिया है। अब हम इस पर करेंगे स्टिचिंग। सो चलिए करते हैं हम इस पर स्टिचिंग। ये बहुत ही सुंदर जो है वो लुक क्रिएट करते हैं। आप कोई भी आउटफिट में इनको डाल सकते हैं, आप स्लीव्स पर डाल सकते हैं, आप अपना जो है कोई भी सूट बना रहे हो उसका योक आप इस तरह से बना सकते हैं, आप टॉप में इस तरह की डिज़ाइन दे सकते हैं, आप बच्चों की फ़्रॉक में दे सकते हैं। सारे ही Tucks जो हैं यूज़ किए जाते हैं। जो भी बुटीक का काम होता है उस पर बहुत ज़्यादा Tucks के साथ प्ले किया जाता है क्योंकि बहुत ही इजीली क्रिएट हो जाते हैं और बहुत ही डेकोरेटिव लुक देते हैं, बहुत ही अच्छा लुक देते हैं। ऐसा नहीं है कि आप इसे सिर्फ फैब्रिक्स में या हमारे कपड़ों पर ही यूज़ कर सकते हैं। इन Tucks की यूजेस से बहुत सारे डेकोरेटिव आइटम्स बनाए जाते हैं, बेडशीट बनाई जाती है, कर्टन्स में इस तरह के Tucks का यूज़ होता है, हमारे पिलो, कुशन कवर और भी जो मतलब लेडीज़ होती हैं उन्हें अच्छा लगता है नई नई चीज़ें बनाना, तो वो भी अपने घर की कुछ भी फर्निशिंग का चीज़ बनाती हैं उसमें भी इस तरह के Tucks का यूज़ करके वो बहुत सुंदर सुंदर डेकोरेटिव चीज़ें बनाती हैं।
आप कोई भी अपना, जैसा कि आजकल स्लिंग बैग चल रहे हैं, आप उस तरह के स्लिंग बैग भी इन Tucks का यूज़ करके आप स्लिंग बैग को भी बना सकते हैं और एक डिफरेंट लुक क्रिएट कर सकते हैं। ये आपका खुद का डिज़ाइन हो जाएगा। तो इस तरह से नई नई थॉट्स अपने दिमाग में लाएं, अपने बुटीक में डिफरेंट डिफरेंट काइंड के, या अभी अभी तक कोई ने मास्क शायद इन Tucks पर नहीं बनाया तो आप अपने फेस मास्क जो हैं इन Tucks को लेकर बनाएं तो बहुत ही सुंदर लुक क्रिएट करेगा। सो ये मेरे कुछ आइडियाज़ थे आप लोगों के लिए। अगर आप लोग बुटीक रन कर रहे हैं अपना, तो इस तरह की नई नए थॉट्स प्रोसेस करके अपने आइडियाज़ जो है लाकर अपने बुटीक में नए नई चीज़ें जो है वो रख सकते हैं। सो इसी तरह बातों बातों में हमारा ये जो क्रॉस Tucks है वो भी तैयार हो गए हैं बनके। सो, यहाँ पर हमारा जो है वो फाइनल लुक है हमारे Tucks का, आप देख सकते हैं। सो, बहुत ही खूबसूरत लुक जो है वो इसमें आया है। सो, यहाँ पर मैंने जो है वाइट थ्रेड का यूज़ किया है। जब भी आप ये Tucks क्रिएट करेंगे तो आप सेम कलर का थ्रेड रखेंगे, सेम कलर की fabric रखेंगे, आपको अच्छे से समझ में आ सके, अच्छे से दिखे, इसीलिए मैंने डिफरेंट कलर के थ्रेड का जो है इसमें यूज़ किया है। और आप देख सकते हैं कितना सुंदर लुक जो है वो इसका आ रहा है। सो आप अपने अकॉर्डिंग, अपने आइडियाज़ के अकॉर्डिंग इसको भी अलग-अलग टाइप से वेरिएशन दे सकते हैं। आप इन पर जो भी इनके कॉर्नर्स मिल रहे हैं इन पर आप एक एक बीड अटैच कर सकते हैं। सो अब हम यहाँ पर नेक्स्ट Tucks बनाएंगे जिसका नाम है वेव Tucks. वेव Tucks बनाने के लिए जैसा कि अभी हमने ब्लाइंड Tucks बनाए हैं वैसे ही हमको पहले बना लेना है और जो भी हमारा पैटर्न है उसको हमें सिक्योर कर लेना है उसके एजेस से। और उसके बाद हम इस पे जो है टू इंच के जो है पॉइंट्स बनाएंगे और टू टू इंच के पॉइंट्स पे भी हम यहाँ पर क्या करेंगे, स्टिचिंग करेंगे। आप टू इंच या थ्री इंच जितने पर भी आप अपनी वेव जो है क्रिएट करना चाहते हैं अपने अकॉर्डिंगली आप पॉइंट बनाएंगे। बट टू इंच का मैं यहाँ पे ले रही हूँ और यहाँ पे मिड पॉइंट जो होगा वो वन इंच होगा। सो आपको टू इंच पे आकर यहाँ पर फिर से एक स्टिचिंग लेनी है इस तरह से। ये लाइंस जो हैं बहुत ही अच्छी लगती हैं, डेकोरेटिव Tucks जो हैं बहुत ही सुंदर और सूदिंग लुक क्रिएट करते हैं। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, जैसा कि नाम है इसका वेव Tucks, तो हमें यहाँ पे वेव क्रिएट करनी है। सो हमें इस तरह से कपड़े को जो है बाहर की ओर इस तरह से अपोजिट डायरेक्शन में फोल्ड करना है और यहाँ पर हमारे जो वेव Tucks हैं वो बनके एकदम तैयार हो जाएंगे। और देखिए आप कितनी सुंदर जो है डिज़ाइन बन गई है और ये बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। आप इस तरह की स्लीव्स पर आपने ये वर्क देखा होगा और नहीं देखा हो तो आप करके देखें, हमारा कोई भी टॉप है वो पूरा प्लेन है और उस पर हमने स्लीव्स कुछ इस तरह से डेकोरेटिव लगा दी Tucks ऐड करके, तो हमारा जो स्लीव का लुक है वो बहुत ही सुंदर क्रिएट हो जाएगा। सो, यहाँ पे मैंने टू टू इंच के जो है पॉइंट्स रखे हैं, आप चाहें तो थ्री इंच का पॉइंट रखें और वहाँ पे वन पॉइंट फाइव यानी डेढ़ इंच की जो है दूरी पर आप इसकी वेव जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। सो, आप देख सकते हैं हमने इस तरह से वेव्स जो हैं वो क्रिएट कर ली हैं और हमारा वेव Tucks जो है वो बहुत ही खूबसूरत बन के तैयार है। आप इसमें बीच बीच में अगर चाहें तो बीड्स भी टक कर सकते हैं इसको और खूबसूरत और डेकोरेटिव बनाने के लिए। सो, अब हम यहाँ पे जो नेक्स्ट Tucks पढ़ने वाले हैं वो है रिलीज Tucks. रिलीज Tucks बनाना बहुत ही ईजी है। तो रिलीज Tucks बनाने के लिए हमें क्या करना है, एक fabric का जो हमारा पॉइंट है हम वहाँ तक स्टिच करते हैं। लाइक हमने पूरा पैटर्न जो है वो तैयार करना है हमें सेवन इंच का, तो हमने एक पॉइंट मान लिया कि हमें थ्री इंच का Tucks देना है या फिर फोर इंच का Tucks देना और उसके बाद जो स्पेस है उसको हमें ऐसे ही छोड़ देना है। सो बहुत ही ईजी है रिलीज Tucks बनाना। एक पॉइंट लेना है, वहाँ तक हमें स्टिच करना और वहाँ के बाद हमें ऐसे ही छोड़ देना है। यहाँ यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैंने सिर्फ यहाँ तक जो है वो स्टिच किया और इसके बाद इसको खाली छोड़ दिया है। अब इसमें मैं इसी के साथ दो तीन वेरिएशन आपको बता देती हूँ, बहुत ही इजी है। तो अब मैं क्या करूँगी इसके, जैसे कि अभी मैंने इसको एज अ पिन Tucks में जो हम सीम यूज़ करते हैं वो हमने की, और अब हम यहाँ पे यूज़ करेंगे एक फुट की जो है सिलाई। सो मैं यहाँ पे एक फुट की सिलाई ले रही हूँ। सो आप इसको कैसे भी बना सकते हैं डेकोरेटिव तरीके से। सो इसका बेसिक पॉइंट यही होता है कि आप इसको एक पॉइंट होगा वहाँ तक आप इसको स्टिच करेंगे जहाँ तक आप करना चाहते हैं, उसके बाद कपड़ा जो है ऐसे ही छोड़ देंगे खुला। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने हाफ फुट की जो है वो सिलाई ली है। और अब हम ये क्या कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए हमने फाइव लाइन ड्रॉ की है तो हमने क्या किया, फोर लाइन इक्वल कर दी और जो हमारी मिड की लाइन है तो उस पर हम क्या करेंगे, जैसे कि यहाँ पर हमने थ्री थ्री इंच पे या फोर इंच पे लाइन ड्रॉ की। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, थोड़ा सा एक इंच डाउन आकर और इसको सिलाई जो है लगा देंगे तो क्या होगा, एक और डिज़ाइन हमारी क्रिएट हो जाएगी। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे एक पॉइंट और नीचे आके यहाँ पे सिलाई लगा दे रही हूँ इस पर। सो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इस पर फिर से पिन Tucks वाली जो सीम है वो यहाँ पर दी है और इसको थोड़ा सा मैंने नीचे की ओर लगाया है। सो, यहाँ पर मैंने आपको दो तीन तरीके से बता दिया है। सो बेसिक कॉन्सेप्ट तो आपका क्लियर ही। अब मैं इसको इक्वल लुक देना चाहती हूँ, यानी कि ये हम एक तरह का पैटर्न क्रिएट कर रहे हैं। तो इसमें मैं फिर से जो है रिपीट करूँगी हमारे वन फुट सीम को और उसके बाद मैं फिर से करूँगी जो है पिन Tucks की सीम।
सो, यहाँ पे हमारा रिलीज Tucks भी जो है वो पूरी तरीके से बन के तैयार है। आप भी अपनी तरह से डिफरेंट डिफरेंट वेरिएशन के इसको कितनी भी वेरिएशन में यूज़ करें, आपका कोई एंड नहीं है। सो, आज की इस क्लास में हम लोगों ने Tucks सीखे हैं और भी कुछ Tucks हैं जो बहुत ही इजी हैं। मैं अगर कभी ज़रूरी समझूंगी तो उनको भी डिस्कस कर लूँगी आपके साथ। और सारे Tucks लिए तो वीडियो जो है वो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। सो, इस वीडियो में इतना ही, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए take care, bye bye and do not forget like, share, subscribe and comment. Thanks for watching.